हलो दोस्तों आप देकरें डिजुभारत मैं हूँ सुनुकुमार दोस्तों आज मैं आपके लिए के रागया हूँ एक इंट्रेस्टिंग वीडियो इस वीडियो मैं आपसे बात करना वाला हूँ कि अगर आपका चैनल मों इंटाइज हो चुका है आपका अटसंस अकाउंट बन चुका है और आपके अटसंस से आपका चैनलीक भी ओं चुका है और वेरिफाई भी हो चुका है लेकिन आपको इस वीडियो में डिटोल में बताने वाला हूँ और मैं आपको एक चीज़ बता दूँ कि अगर आप अपने AdSense account को एक email से दुसरी email पर transfer करते हैं तो आपका जो AdSense verification हुआ है आपका channel का वो आपको loss नहीं होगा यानि कि आपका channel monetize है तो monetize ही रहेगा उसमें आपको किसी परकार का कोई changing नहीं होगा तो इसलिए आपको डरने की कोई जरूरत नहीं है तो आप easily transfer कर सकते हैं अपना AdSense account जिस email पर है अगर उस email से आप दूसरी email पर transfer करना चाहते हैं तो चली सब सब पहले मैं अपना Chrome browser को open कर लता हूँ और यहाँ पर search कर लता हूँ YouTube.com देखे YouTube का page हमारे सामने open हो चुका है उपर आप right corner में देख रहा होगे यहाँ पर आपके सामने signing का बटन देखने को मिल जाता है आपको simply signing बटन पर किलिक करना है जैसे हम आप signing बटन पर किलिक कीजेगा तो यहाँ पर आप से email आईडियो और password मांगा जाएगा आप उस email आईडियो और password से लोगिंग करें जिस पर आपका YouTube चैनल हो तो मैंने यहाँ पर आपना email आईडियो और password डाल दिया है आप देखिए नीचे में यहाँ पर signing का बटन आ रहा है मैं इस पर किलिक करके और signing कर लेता हूँ जैसे हैं यहाँ पर signing करेंगे तो देखिए उपर में जो हाँ पर signing आ रहा था वहाँ पर हमारे चैनल का logo आ चुका है आप का करना है कि सिंपल अपने logo पर किलिक करना है जैसे हैं आप logo पर किलिक किजेगा तो आपके सामने एक drop down menu आ जाएगा जिसमें तिसरे नमबर पर आप YouTube Studio आपको देखने को मिल जाता है इस YouTube Studio मेनू पर आपको simply किलिक कर देना है जैसे हैं आप YouTube Studio मेनू पर किलिक किजेगा तो आपके सामने आपकी चैनल का dashboard open हो जाएगा जैसा कि आप देख रहा होंगे यहाँ पर open हो चुका है कि आपको simply monetization टैप पर यहाँ पर किलिक करन और यहाँ पर आपको कुछ और details देखने को मिल जाते हैं यहाँ पर आप देख रहा होंगे एक आपको blue color में लिखा हुआ मिल जाता है account associate account associate पर आप जैसे ही किलिक किजेगा तो देखिए आपके सामने एक नया page open हो जाता है यहाँ पर आपको पता चलेगा कि जो आपका YouTube channel ह आपको देखने को मिल जाता है जिसके last में आप देख रहा होंगे यहाँ पर 905 है इस चीज को आप याद रखेगा क्योंकि मैं इसको change करने वाला हूं तो आपको पता चल जाए कि change हुआ या नहीं तो इसके लिए आपको बात को ध्यान देना है यहाँ पर 905 है last में status में आ आप देख रहा होंगे 2 October 2019 को मैंने इसको associate किया था अब हमें क्या करना है कि मुझे change करना है अपने AdSense account को दूसरे email पर भेज़ना है लेकिन जो हमारा AdSense verification है वो loss नहीं होना चाहिए तीचे की तरफ देख रहा होंगे यहाँ पर आपको एक change button देखने को मिल जाता है आपक पहले से ही email ID बना रखा है तो उसी पर हमें यहाँ पर transfer करना है तो simply यहाँ पर मैं signing कर लेता हूं उस email ID से तो यहाँ पर मैं उसका email ID और password डाल देता हूं नया वाला email ID आप इस बात को ध्यान रखे जिस पर आप transfer करना चाहते हैं उस email ID और password को यहाँ पर डालना होगा और यहाँ पर मैं signing पर क्लिक करता हूं जैसे हम क्लिक करेंगे तो देखें यहाँ पर Google Adsense का एक नया पेज हमारे सामने open हो जाता है जिसमें आप देख रहा होगे जो हमारा चैनल का नाम आप देख रहा होगा और जो मैंने नया email ID डाला वो यहाँ पर आप देख रहा होगे यह पर क्लिक करेंगे उसके बाद हमारा Google Adsense का पेज यहाँ पर ओपन हो जाएगा और यहाँ पर पॉपप विंडोज में आपको यहाँ पर लिखा हुआ मिल जागा तो देखें यहाँ पर जैसे हम उसी पेज पर आज चुके हैं monetization वाले पे जहां पर आप देख रहा होगे यह पर आपको देखने को मिल जाता है अब मैं आपको बता देता हूं कि जो associate account है मैं उसको आपको open करके दिखा देता हूं कि वो change हुआ या नहीं हुआ जैसा कि मैंने आपको बताया था कि जो हमारा पिछल का ID था और 905 उसके last में था जैसा कि मैंने आपको दिखाया भी था औ कि जो हमारा पिछले वाला 905 था और चेंज होगे 805 हो चुका है और आप अस्टेटस देख रहा हूंगे यहां पर active दिखा रहा है और मैंने इसको 10 जून को किया था तो देखें यहां पर 10 जून का यहां पर आपको date भी देखने को मिल जाता है तो देखां यहां पर मैंने किस तरह से अपने जो adsense account है उसको दूसरे email पर transfer कर लिया यहां पर आप देख रहा हूंगे adsense ID भी हमारा पुरी तरह से change हो चुका है तो कुछ इस तरह से आप transfer कर सकते हैं अगर आपके पास कोई भी region हो transfer करने का लेकिन अगर आपका channel monetize है तो आप transfer कर सकते हैं आपका monetization प करता हूं आपका अच्छा लगा होगा क्योंकि इस video मैंने आपको complete step by step process बताई कि हम किस तरह से अपना जो adsense account है उसको एक email से दूसरी email पर हम किस तरह से transfer करते हैं मैंने आपको live proof करके दिखाया और मैंने आपको दिखाया कि किस तरह से जो हमारा adsense का ID था वो किस तरह से change ह हो गया यानि कि पूरी तरह से जो हमारा adsense था वो दूसरी email पर चला गया और हमारा monetization में किसे परकार कोई effect नहीं पड़ा तो आज के लिए इस तरह के वीडियो देखने के लिए आप हमारी चनल को subscribe कर दें बिल आइकन जूर दबादे कि किसी तरह के वीडियो में हमें साब के लेकर आते रहता हूं तो आज के लिए बस इतना है जयें जय भारत